हाय फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है bhojpuri vlogger Gita में। और आप सब कैसे हैं ज़रूर बताइएगा। और जिसने भी मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिएगा। और वीर का थोड़ा सा मस्ती देखिए।
Hello guys, back to my channel. मैं हूँ वीर और मैं आज मैं मेरी मम्मी मोमो बना रही है। आज मैं मम्मी आज मोमो बना रही है मेरा से। अब।
और ये शाम का टाइम है, तो शाम में कुछ नाश्ता बनाना था। वीर ऐसे मार्केट में रोज़ मोमो खाता था, तो हम बोले आज घर में बनाते हैं, ट्राई करते हैं। तो उसके लिए अभी मैदा ले लिए हैं, मैदे में डाल दिए हैं नमक और थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल और उसको अच्छे से मिला लेते हैं और पानी डाल के इसको सान लेते हैं। और इसको सानने के बाद ना कुछ देर रखना पड़ता है ढक के, कम से कम पंद्रह से बीस मिनट इसको रखे थे तो ये आटा अच्छे से मुलायम हो गया था। उसके बाद मोमो में जितना भी सब्जी पड़ेगा ना वो सबको कद्दूकस कर लेते हैं। तो इसमें पत्ता गोभी, गाजर, लहसुन, मिर्चा आदि यही सब जो पड़ता है ना वही सब है। और मोमो अपने लाइफ में हम फर्स्ट टाइम बना रहे हैं। मोमो हम कभी बनाए नहीं थे, शायद एक आध बार हम मार्केट से ख़रीद के खाए थे। वीर को बहुत ज़्यादा पसंद है। और मार्केट के मोमो में ना अजीनोमोटो जो डालते हैं ना वो हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है। और वीर तो बच्चा है तो उसके लिए तो और भी अच्छा नहीं है। तो सोचे कि पहले हम मतलब कि हम ट्राई करते हैं, घर में बनाएंगे तो हम अजीनोमोटो तो डाल के बनाएंगे नहीं, और घर का जो रहेगा वो हेल्दी रहेगा। तो वही सोच के आज हम बना रहे हैं मोमो। ट्राई करते हैं, देखते हैं कैसा बनता है। और वीर की फरमाइश पे बना रहे हैं मोमो। वीर वीर ने हमसे वादा लिया था कि मम्मी आप ज़रूर बनाइएगा मोमो, तो बस वही मोमो बनाने में पड़े हुए हैं। और देखिए ये साथ में लगा हुआ है। और देखिए वीर को मना करते हैं, वीर ये टी शर्ट मत पहनो बेटा, फट गया है, लेकिन ये सुनता नहीं है। इसको ये टी शर्ट बहुत ज़्यादा पसंद है। अभी हमको वीडियो में देख रहे हैं ना तो अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन कितना भी मना करो ना ये सुनता नहीं है, इसको पहनता ही है। इसको हम छुपा देंगे तो इसको अब आगे से नहीं मिलेगा तो फिर ये नहीं पहनेगा। और बात करते करते हम लोग का ये देखिए मोमो के लिए सारा सामान कट गया है। बंधा गोभी, गाजर आदि, लहसुन, मिर्ची और प्याज। अब इन सबको क्या करेंगे ना कि एक कटोरे में डाल के और नमक डाल के ढक के इसको रख देंगे। जितना भी एक्स्ट्रा मतलब कि इसमें जो भी पानी है ना वो पानी नमक के से छूट जाएगा और मोमो बनाने में आराम रहेगा। तो इसको नमक डाल के और अभी ढक के पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसको हम छोड़ देंगे। और वीर बहुत ज़्यादा खुश है, कह रहा मम्मी जल्दी जल्दी करो ना, जल्दी से मोमो बना दो। और शाम का टाइम है तो चाय तो बनना ज़रूरी है। तो बस ये सब करने के बाद अब चाय बनाने बनाने आ गए हैं हम। और एक साइड दूध चढ़ा दिए हैं और एक साइड चाय बना लेते हैं।
और ये जो होता है ना चाय वाला लत, बहुत गंदा लत होता है। शाम होते ही लगता है कि चाय पिएं। घर में है तो ठीक है, आदमी बना के पी लेता है, लेकिन कहीं बाहर जाओ ना तो मुश्किल हो जाता है। और पहले से ये दूध था तो अभी इसमें तो उसको गर्म कर लिए, उसके बाद इसमें दूध डाल के इसको गर्म कर लेते हैं। और देखिए चटनी बनाने के लिए इसमें लहसुन, टमाटर और मिर्ची डाल के इसका चटनी बना लेते हैं। बॉईल करके भी बनता है, लाल मिर्ची से बनता है, लेकिन हम हरा मिर्ची से बना रहे हैं। लाल मिर्ची थोड़ा सा क्या बोले, हम लोग को हेल्थ के लिए एकदम सूटेबल नहीं है, इसलिए नहीं बना रहे हैं। और देखिए सारा पानी पंद्रह मिनट बाद देखे ना तो एकदम पानी एकदम छोड़ दिया था सारे सब्जी में से। और देखिए सब सब्जी को निचोड़ लिए और देखिए इतना ज़्यादा पानी निकला था। ये पानी को फेंकना, ये पानी तो बहुत हेल्दी होगा ना, इसका सूप बना सकते हैं, लेकिन हम सूप तो नहीं बना रहे हैं। लेकिन आगे से हम बनाएंगे ना कभी भी मोमो तो इसका हम सूप बना लेंगे। बीर को सूप भी बहुत ज़्यादा पसंद है। तो अभी इसमें हम डाल देते हैं थोड़ा सा गोलकी का पाउडर और तेल, और इसको डाल के एकदम अच्छे से मिला लेते हैं। मोमो का मिक्सचर एकदम तैयार हो जाएगा। अच्छे से मिला लेते हैं कि तेल सब तरफ अच्छे से मिल जाए। और ये जो आटा भी मैदा को सान के हम रखे थे ना, ये एकदम अच्छे से मुलायम हो गया था पंद्रह बीस मिनट के बाद। तो इसको एकदम छोटा छोटा इसका लोई बना लेते हैं। ज़्यादा मोटा नहीं बनाएंगे, बड़ा बड़ा नहीं बनाएंगे, मोटा मोमो बनेगा ना तो फिर खाने में अच्छा नहीं लगेगा। मोमो का मतलब ही ये छोटा छोटा पतला पतला एकदम, देखिए एकदम छोटे से साइज़ का लिए हैं। और ज़्यादा बड़ा भी इसको नहीं बेलना है, बस छोटा सा ही बेलना है। और देखिए इसको डाल के अब इसको हम अच्छे से बंद कर लेंगे। और ये शाम के लिए नाश्ता बहुत अच्छा नाश्ता है। जो मार्केट से ख़रीद के खाओ उससे अच्छा है कि घर में बना लो, घर का फूड हेल्दी भी रहेगा। बच्चों, आजकल के बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। और देखिए हम लोग का मोमो बन के तैयार हो गया। और साथ में हम पानी चढ़ा देते हैं। इडली का तो मतलब इडली वाले जो जार है ना उसी में, मेरे पास मोमो का जार तो है नहीं, तो इसी में हम बना लेते हैं। हम हाउस वाइफ तो कहीं भी काम चला ही लेते हैं। तो वो सब धीरे धीरे करके अब हम मोमो को बना लेते हैं।
और हमको ना शाम के लिए बहुत अच्छा नाश्ता ये लगा कि जो मार्केट से ख़रीदो इससे अच्छा है कि घर में ही बना दो, हेल्दी भी होगा। और बच्चों को पसंद भी बहुत ज़्यादा आजकल आता है ये सब मोमो, चाउमीन, चिली। पहले तो हम नहीं बनाते थे, लेकिन वीर के कारण अब हम बनाना सीख रहे हैं। और देखिए मोमो को जार में तेल लगा के और इसे डाल के ढक देते हैं। और देखिए दस मिनट में ये मोमो बन के तैयार हो गया था। और देखिए गर्मा गर्म मोमो बन के तैयार हो गया। वीर तो चटनी खाएगा नहीं, इसलिए चटनी नहीं लगाए हैं। और देखिए वीर को दे देते हैं। और मोमो बहुत स्वादिष्ट बना था। फर्स्ट टाइम बनाए थे लेकिन बहुत अच्छा बना था। वीर को बहुत ज़्यादा पसंद आया। अभी भी बगल में बैठा है, हंस रहा है, उससे सब्र नहीं हो रहा है यहाँ। कह रहा मम्मी इसको जल्दी से ठंडा कर रो, कर दो। तो इसको हम पेपर से हवा दे के इसको ठंडा कर रहे हैं। और बस आज का ब्लॉग मेरा यहीं तक था। मेरा ब्लॉग कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe ज़रूर करिएगा, प्लीज़ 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 प्लीज़। तब मिलते हैं आप सबसे एक नए ब्लॉग में, तब तक बाय।